नमस्कार दोस्तों, bhu WORLD में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका एजुकेटर संदीप कुमार। दोस्तों, bhu BA social science एवं आर्ट्स के संदर्भ में मैं आपके सामने विगत कुछ दिनों से एक सीरीज लेकर के हाजिर हूं, जिसमें मैं कुछ ऐसे तरह के प्रश्न को डिस्कशन करता हूं जो आपके bhu entrance से संबंधित हैं और इसका महत्व ज़्यादा है। तो दोस्तों आइए चलते हैं, वैसे प्रश्न को हम हल करेंगे और देखेंगे कि इस तरह के प्रश्न में क्या ऐसी खूबियां हैं या इस प्रश्न से संबंधित कौन ऐसे प्रश्न बनते हैं जो bhu entrance में पूछे जा सकते हैं। दोस्तों, एंट्रेंस से संबंधित bhu WORLD test series का भी आयोजन कर रहा है, तो अगर आप हमारे TEST SERIES को पाना चाहते हैं तो आप आज ही रजिस्ट्रेशन करें। bhu WORLD पे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और वहां से ही आप टेस्ट के सारी प्रक्रिया फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज के प्रश्न। प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सदाकत आश्रम में रहता था? देखिए दोस्तों, अगर सदाकत आश्रम से संबंधित अगर कोई प्रश्न आपसे पूछे तो दो प्रश्न इसमें बनता है। पहला प्रश्न यह बनता है कि यह बतलाइए कि सदाकत आश्रम की स्थापना किसने की। तो दोस्तों सदाकत आश्रम की स्थापना जो है मौलाना मजरूल हक के द्वारा पटना में किया गया। पटना कहाँ की राजधानी है? बिहार की। तो यह मौलाना मजरूल हक के द्वारा असहयोग आंदोलन के दौरान जो है इसकी स्थापना की गई थी। सदाकत एक अरबी शब्द है जिसका अर्थ होता है सत्य और आश्रम। सदाकत मतलब सत्य और आश्रम मतलब घर, गृह। तो दोस्तों एक ऐसा स्थान जहां लोगों को सहायता दी जाती थी। उस समय सदाकत आश्रम से कई तरह के लोगों को सहायता दी जाती थी स्वतंत्रता आंदोलन के समय में। लेकिन जब हमारे देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने वहाँ से राष्ट्रपति पद से अपना रिटायरमेंट लिया या वहाँ से निर्वासित हुए, तो उसके बाद दोस्तों पटना में आकर के सदाकत आश्रम में ही वो अंतिम समय में अपनी सांसें ली। तो दोस्तों अंतिम समय में सदाकत आश्रम में कौन रहता था? तो देश के प्रथम राष्ट्रपति, और प्रथम राष्ट्रपति का क्या नाम था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो दो टर्म इसमें आपको याद रखना है, सदाकत आश्रम की स्थापना और दूसरा कि इसमें कौन रहता था। तो चलिए देख, देखते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई? दोस्तों यह प्रश्न पूछने का हमारा एक छोटा सा उद्देश्य रहा है, लेकिन इस उद्देश्य के माध्यम से आपको मैं कई सारे तरह का चीज बतलाना चाहता हूं। पहला तो ये जान लीजिए कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना 1916 ईस्वी में हुई और इस समय तक भारत में जो हमारे प्रेसिडेंसी थे, बम्बई, मद्रास और कलकत्ता, यहाँ पे विश्वविद्यालय की स्थापना कर दी गई थी।
दोस्तों, इसके अलावा हम देखें बीएचयू से संबंधित कुछ और तार्किक प्रश्न हैं जो आपसे पूछा जा सकता है कि बतलाइए बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी, तो इसका पहला उत्तर होगा मदन मोहन मालवीय। और अगर आपसे यह पूछा जाए कि बतलाइए इसमें किसने सहयोग किया था, तो वो सहयोगकर्ता कौन थे? एनी बेसेंट। लेकिन कभी-कभी प्रश्न यह भी पूछा जाता है कि बतलाइए फर्स्ट वीसी ऑफ बीएचयू, तो पहला वीसी दोस्तों सर सुंदरलाल थे और उस समय भारत के तत्कालिक वाइसराय, वाइसराय ऑफ इंडिया जिसके समय में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना हुई, वह थे लॉर्ड हार्डिंग। लॉर्ड हार्डिंग के समय ही बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। और एक इंटरेस्टिंग बात आपको मैं दोस्तों बतलाना चाहता हूं कि लॉर्ड हार्डिंग उस समय विश्वविद्यालय स्थापना में मौजूद भी थे। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक सीखने की प्रक्रिया का अवयव नहीं है? मतलब जो हमारे पास लर्निंग का एलिमेंट होता है, कुछ भी लर्निंग का एलिमेंट है, हम कुछ भी अपने दैनिक जीवन में लर्निंग करते हैं, उसका जो एलिमेंट होता है उस एलिमेंट के बारे में आपसे पूछ रहा है कि उस प्रक्रिया का कौन सा स्टेप नहीं है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले आप ये जानिए कि लर्निंग उसी को कहलाता है जब हमारे व्यवहार में परिवर्तन हो। व्यवहार में अगर परिवर्तन हुआ तो वो लर्निंग कहलाएगा। उसके बाद एक अनुभव के माध्यम से भी हो, एक प्रशिक्षण के माध्यम से हो, तो यह भी क्या कहलाएगा, हमारा लर्निंग कहलाएगा। दोस्तों एक चीज़ आप ये जान लें कि हमने कई तरह के चीज़ों को सीखा और कुछ दिन के बाद उसको भूल गया, तो दोस्तों ये लर्निंग नहीं कहलाएगा। लर्निंग की जो प्रक्रिया है उसके अंतर्गत अस्थायी परिवर्तन होना चाहिए। अस्थायी परिवर्तन का अर्थ यह है कि हम उस चीज़ को परमानेंटली रूप से सीख लें तभी वह लर्निंग कहलाता है। सपोज कीजिए व्यवहार में हमारा परिवर्तन कुछ दिनों के लिए हुआ, उसके बाद कुछ दिन बाद हम पुनः उसी तरह के क्रियाकलापों को करते हैं जिसके कारण जो है हमारा स्किल डेवलप नहीं होता है, या फिर हम नहीं सीखते हैं, या फिर सीखना जो है शून्य के बराबर हो, तो उसे हम लर्निंग नहीं कहेंगे। सपोज कीजिए एक चोर है, चोर है उसको पुलिस ने पकड़ा, खूब पिटाई की और उसके कुछ दिन बाद उसने पुनः चोरी करना शुरू कर दिया, तो वो लर्निंग का भाग नहीं कहलाएगा। इसका क्या मतलब हुआ, जो उसे दंड दिया गया उसके बावजूद भी उसने अपने व्यवहार में परिवर्तन नहीं किया, तो ये जो परिवर्तन चोर ने नहीं किया यह क्या नहीं कहलाएगा, लर्निंग नहीं कहलाएगा। तो दोस्तों देखिए, सीखने के अंतर्गत जो है सजा सीखने में अनिवार्य हो यह नहीं है, ये इसके अवयव नहीं है। ऐसा नहीं किया जाता है कि बच्चों को सिखाने के वक्त जो है हम उसे किसी तरह की ऐसा सजा दें जिससे वो शारीरिक या मानसिक रूप से यातना का सहन करे। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है, पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई? दोस्तों, पानीपत की तीसरी लड़ाई के बारे में पूछने का हमारा मूल मकसद यही है कि आप पानीपत के प्रथम युद्ध और पानीपत के द्वितीय युद्ध के बारे में हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें किसके किसके बीच में हुआ था। दूसरा कि यह किस ईस्वी में हुआ था और इसमें किसने विजय हासिल की। हो सकता है पानीपत का तृतीय युद्ध मैंने इसमें सम्मिलित किया हो, पानीपत का प्रथम युद्ध या द्वितीय युद्ध आपसे पूछ दे। तो चलिए दोस्तों, इसका उत्तर होगा 1761 और यह जो है मराठा एम्पायर और अहमद शाह अब्दाली। अहमद शाह अब्दाली किस वंश से संबंधित था? तो अफगान से। तो अहमद शाह अब्दाली के बीच में हुआ था, जिसमें कौन जीते थे? अहमद शाह अब्दाली, इसकी विजय हुई थी। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न पूछता है कि भारत में सहायक मैत्री नीति। देखिए सहायक संधि एक हुई थी लॉर्ड वेलिजली के समय में, और इसके अंतर्गत सपोज कीजिए कि ये जो हमारा क्षेत्र है तो इसमें जो जो हमारे प्रभुत्वशाली क्षेत्र थे, जैसे ये हैदराबाद का निजाम हुआ, ये हमारा मराठा क्षेत्र हुआ, ये हमारा मैसूर क्षेत्र हुआ, तो अंग्रेजों ने क्या किया था कि कई सारे प्रभुत्वशाली क्षेत्रों से इसने एक संधि कर ली थी। और ये संधि किस लिए की गई थी? तो संधि इसलिए की गई थी कि आप अगर किसी तरह की हमारे साथ समस्या होता है किसी अन्य राज्यों के साथ, तो आप हमें क्या करेंगे, उस समय सहायता प्रदान करेंगे। सपोज कीजिए अंग्रेज की युद्ध हो गई मैसूर के साथ, तो अंग्रेज मैसूर के साथ तो लड़ रहे हैं, लेकिन उस कंडीशन में क्या करे, हमें मराठा और जो अन्य क्षेत्र हैं वो हमें सहायता प्रदान करे, अंग्रेजों को सहायता प्रदान करे, इसलिए सहायक संधि की गई थी। दूसरा, इसके कई सारे ऐसे पहलू थे जिसके बारे में बाद में डिस्कशन करने के लिए है ये, लेकिन आप इतना जान लें, इसके अंतर्गत जो सबसे पहले सहायक संधि को स्वीकार किया वो हैदराबाद का निजाम था। और हैदराबाद का निजाम कब ने सहायक संधि स्वीकार की? सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी। उसके बाद मैसूर ने, उसके बाद अवध ने, फिर तंजौर, फिर पेशवा, उसके बाद भोसले, फिर सिंधिया। इसके बाद भी कई ऐसे छोटे-छोटे राज्य थे जिन्होंने सहायक संधि स्वीकार की थी, लेकिन जो प्रमुख थे उसके बारे में मैंने आपको बतला दिया। वेलिजली का नाम आपको याद रखना है कि सहायक संधि से कौन संबंधित है, तो लॉर्ड वेलिजली। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जालियांवाला बाग हत्याकांड। ये जो जालियांवाला बाग हत्याकांड है इसके बारे में प्रश्न पूछ रहा है कि ये कब हुआ? तो दोस्तों 1919 को हुआ, 13 अप्रैल को। डेट भी याद रखिएगा, 13 अप्रैल को क्या मनाया गया था उस समय? तो बैसाखी का दिन था, एक पर्व होता है वहां पर जिसमें कि सभाएं लगती हैं। तो उस सभाओं के अंतर्गत क्या हुआ था कि कई सारे लोग इकट्ठा हुए थे। हालांकि इकट्ठा होने के कई ऐसे कारण थे, जैसे सभा होना एक पर्व के तरह से मनाना। दूसरा, कई ऐसे नेता थे जिसमें खास करके सैफुद्दीन किचलू, रामशरण दत्त, गोकुल चंद नारंग, ये सब दोस्तों, ये सारे नेताओं को जो स्वतंत्रता सेनानी थे उस समय, उनको क्या किया गया था, गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया था। तो दूसरा पहलू यह भी था इसका कि ये जो नेता गिरफ्तार किए गए थे, इन नेताओं को किस तरह से छुड़ाया जाए, इसके लिए भी यह आयोजन किया गया था। इसके अलावा दोस्तों इस समय हुआ क्या था, घटनाएं क्या घटी थी, तो जनरल डायर नाम का एक अंग्रेजी सेनापति था, उसने उस ऑफिसर ने क्या किया था कि भीड़ पर जो है गोलियां चलवा दी। हजारों लोग की संख्या में दोस्तों लोग मर गए। एक कुआं में कूद करके भी कई लोगों ने जान दे दी थी। और आपसे इसमें दो प्रश्न सबसे महत्वपूर्ण है, एक तो 13 अप्रैल 1919 और दूसरा सैफुद्दीन किचलू जो एक नेता है, इसके बारे में भी आपको याद रखना है। कभी-कभी पूछ देता है कि और कौन से नेता थे जो जालियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित थे। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, भारत में स्वतंत्रता से पहले, भारत में स्वतंत्रता से पहले निम्नलिखित में से किस देश वाले सबसे पहले व्यापार करने के लिए आए थे? तो दोस्तों स्वतंत्रता से पहले, भारत में स्वतंत्रता से पहले निम्नलिखित में से किस देश वाले सबसे बाद में व्यापार करने आए थे और सबसे पहले व्यापार करने आए थे, जो विकल्प दिए गए हैं इसके अंतर्गत आपको याद रखना है। तो सबसे पहले पुर्तगाली आए थे, सबसे पहले पुर्तगाली आए थे और पुर्तगाली के अंतर्गत भी वास्को डी गामा आया था चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। उसके बाद अंग्रेज आए थे, डच आए थे, डेनिश आए थे, उसके बाद दोस्तों फ्रांसीसी आए थे, स्वीडिश आए थे। लेकिन स्वीडिश जो है ऑप्शन में नहीं है, इसलिए जो है इसका उत्तर क्या हो जाएगा, फ्रांसीसी। आपको ये नोट करके याद करना है और आप कोशिश कीजिए कि इसका डेट भी आपको याद रखें, ईस्वी याद रखें कि निम्नलिखित में से किस राज्य के शासक को ब्रिटिश द्वारा खराब शासन के कारण हटाया गया। देखिए इसको कुशासन कहते हैं, कभी-कभी पूछता है कि कुशासन का आरोप लगा करके कौन सा क्षेत्र ऐसा था जिसको ब्रिटिश साम्राज्य ने हड़प लिया, तो दोस्तों वो था अवध। देखिए दोस्तों डलहौजी जो है एक गवर्नर जनरल बनकर के भारत में आया था, उसने गोद निषेध प्रथा के अंतर्गत सतारा को 1848, जैतपुर को अठारह सौ उनचास, बालाघाट को 1850, उदयपुर को अठारह सौ बावन और झांसी को अठारह सौ तिरपन और नागपुर को अठारह सौ चौवन। देखिए दोस्तों हमारे अंतर्गत, हमारे हमारे देश के अंतर्गत, हमारे देश में क्या होता था कि कई ऐसे साम्राज्य थे, कई ऐसा शासक था जिसको पुत्र नहीं प्राप्ति हुई, तो पुत्र प्राप्ति नहीं होने के कारण वो दत्तक पुत्र के रूप में किसी को गोद ले लिया। तो डलहौजी जब बाईस गवर्नर जनरल भारत का बना तो उसके अंतर्गत इसने गोद प्रथा को क्या कर दिया, निषेध कर दिया। कहा कि आपके पुत्र हैं तो तो ठीक है, वो शासक बनेगा, लेकिन आपने किसी दत्तक पुत्र को गोद लिया है या फिर आपके दत्तक पुत्र हैं तो ऐसे पुत्र जो है आपके क्षेत्र के साम्राज्य शासक नहीं बन सकते हैं। और इसी का आरोप लगा करके सतारा को, जैतपुर को, बालाघाट को, उदयपुर को, झांसी को और नागपुर को क्या किया उसने, हड़प लिया। लेकिन दोस्तों अवध के पास तो कोई ऐसा कंडीशन था भी नहीं। अवध जो है एक इस तरह का अंग्रेज, अंग्रेजों को मदद करने वाला क्षेत्र भी था। लेकिन दोस्तों सोचा कि अवध को किस तरह से मिलाया जाए, तो अवध पर क्या किया कि कुशासन का आरोप लगा दिया। कुशासन का मतलब आपका शासन किसी तरह से ठीक नहीं है, इसलिए हम आपको अपने क्षेत्र में मिलाना चाहते हैं। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखिए क्या है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की समयावधि क्या है। देखिए इसमें मैंने ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के बारे में भले डिस्कशन किया या बतलाया आपको, या फिर मैंने इसे नोटेड किया, इसका उत्तर होगा 2007 से लेकर के 12। और आपसे पूछेगा कि अंतिम पंचवर्षीय योजना कौन सी थी, तो बारहवीं इसका उत्तर होगा। इसके अलावा दोस्तों पूछेगा कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना के बाद कौन सा ऐसा चीजों का निर्माण किया गया जो हमारे योजना क्षेत्र को देखता है, तो उसका क्या उत्तर हो जाएगा, नीति आयोग, नीति आयोग। लेकिन दोस्तों इसके अलावा आपको ये भी पूछ सकता है कि बताइए नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष कौन है, तो प्रधानमंत्री, जो देश का प्रधानमंत्री होता है वही इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं। इसके अलावा दोस्तों प्रथम पंचवर्षीय योजना याद रखिए, द्वितीय पंचवर्षीय योजना याद रखिए, 1951 से लेकर 1956 जो है प्रथम पंचवर्षीय योजना है, 1956 से लेकर के 1961 जो है द्वितीय पंचवर्षीय योजना है। प्रथम पंचवर्षीय योजना में कृषि क्षेत्र को प्राथमिकता दी गई और द्वितीय पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत उद्योग क्षेत्र को प्राथमिकता दी गई। तो आप इन सारी चीजों को याद रखेंगे। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं कि हरित क्रांति जो है किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत प्रारंभ हुई। तो दोस्तों कभी-कभी बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं कि हरित पंच हरित क्रांति जो है वह तृतीय पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हुआ होगा, लेकिन आपको याद रखना चाहिए दोस्तों जिस समय हरित क्रांति हुई 1960 के दशक में, तो 1960 के दशक में जो हरित क्रांति हुई है उस समय कोई योजना प्लान नहीं चल रहा था, यानी योजना अवकाश था। क्या था? योजना अवकाश था। कुछ कुछ योजना अवकाश रहे हैं। दोस्तों हम आपसे उम्मीद करते हैं कि कब कब योजना अवकाश रहा है, आप उसके बारे में हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक था वो यहीं पे समाप्त होता है और इसी तरह से हम प्रतिदिन आपके पास जो है एक एक वीडियो लाएंगे जिसके बारे में हम कई ऐसे प्रश्नों को भी डिस्कशन करेंगे और उससे संबंधित कॉन्सेप्ट को। दोस्तों, मैं पुनः आपको याद दिलाना चाहता हूं कि अगर आप चाहते हैं कि BHU entrance के लिए आपको अच्छे ढंग से तैयारी हो तो आपके पास अभी भी मौका है, आप हमारे TEST SERIES को ज्वाइन करें। TEST SERIES ज्वाइन करने से आपको यह फायदा होगा कि आप अपने स्कोर को अच्छा कर सकते हैं। कि अगर आपको किसी तरह की समस्या है तो आप हमें फेसबुक पर hello, hello Sandeep K R, hello Sandeep K R से सर्च कर सकते हैं। आप हमें मैसेंजर पर मैसेज करें और वहाँ पे आप क्या करें कि आप अपने प्रश्नों को भी रख सकते हैं। आप अपने प्रश्न के बारे में भी पूछ सकते हैं, कुछ सुझाव देना है तो वो सुझाव भी दे सकते हैं और किसी तरह की समस्या है तो वो भी आप हमें बतला सकते हैं। आपको मैं पुनः अपना आईडी बतला देना चाहता हूँ, hello Sandeep S A N D double E P K R.